Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो टेक्निकल मिस्टेक्स के कारण क्वेश्चन नंबर 21 से थोड़ा सा हम पिछले जो वीडियोस में कवर नहीं कर पाए थे, तो बस आप इनके सोल्यूशंस देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 21 के जो सोल्यूशंस है आप उसको मैच कर लीजिएगा। मैंने सॉल्व तो करा दिए थे बट ये छूट गए थे, एक्चुअली वीडियो में कुछ प्रॉब्लम हो गई थी उसकी वजह से। तो ये 21 है, के इक्वल टू माइनस थ्री आया है। देन उसके बाद 22 वाला क्वेश्चन देखिए आप, ये जो बैग वाला है प्रोबेबिलिटी वाला, तो इसका आंसर मुझे अभी भूला नहीं है, नाइन अपॉन फोर्टी नाइन इसका आंसर है। ओके, 22 हो गया। देन इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 23 जो है, इसमें पी की वैल्यू आपको फाइंड करनी थी, तो इसकी पी की वैल्यू कितनी आई थी बोलो? पी की वैल्यू बिल्कुल सही है, 6 आई हुई थी। तो ये इसका कुछ सोल्यूशन इस तरीके से दिया है, ये देखिए पी इक्वल टू सिक्स यहाँ तक निकाल लिया था। फिर उसके बाद में क्वाड्रेटिक इक्वेशन आया था के वाला, के की वैल्यू नॉन जीरो वैल्यू निकालनी थी, तो यहाँ पर के की दो वैल्यू आई थी, k equal to zero and k equal to three की माइनस थ्री। चलिए देख लेते हैं क्या है। तो के की वैल्यू बिल्कुल सही है, एक थ्री और जीरो है। ओके, तो इस तरीके से इसको आप सॉल्व कर लीजिए, k equal to zero and k equal to three. Then find the sum of the eight four first eight multiple of three, मतलब तीन से लेकर के चौबीस तक का आपको सम फाइंड करना था, तो इसका करेक्ट आंसर कितना आया था, एक सौ आठ, वन हंड्रेड एट आ गया था। देन इसके बाद which term of the this series is zero, क्या आया था बोलो बच्चों इसका आंसर है ना, ten term, yes correct answer इसका टेन टर्म क्या आ गया था, जीरो आ गया था। ओके, देन इसके बाद ये वाला क्वेश्चन है, if the perimeter of the area of the circle numerically equal, तो आपको बताना है रेडियस ऑफ द सर्कल क्या होगी। तो देखिए यहाँ पे रेडियस ऑफ द सर्कल कितनी मिलेगी आपको, टू मिलेगी। देन इसके बाद आ गई थी ये क्वेश्चन, तो इसको पाइथागोरस थ्योरम का यूज करके ये एट है, ये सिक्स है, तो ये टेन हो जाएगा, और इसमें लगा दिया था तो इतना आया था आंसर रूट एट्टी फोर आ गया था। ये इसका पूरा सोल्यूशन है। कौन से क्वेश्चन का ये सोल्यूशन, ये देखिए ये वाला क्वेश्चन है, इस वाले क्वेश्चन का सोल्यूशन जो मैंने अभी करवाया वो दिया हुआ है। यस, तो टू रूट ट्वेंटी वन या रूट एट्टी फोर। देन इसके बाद ये एक प्रूविंग क्वेश्चन आ गया था। प्रूफ क्वेश्चन क्या था, prove that the two concentric circle the chord of the larger circle which touches the smaller circle with bisected at the point of the contact. तो कहना था कि, कि जो कॉर्ड होती है लार्जर सर्कल की, स्मॉलर सर्कल की, वो सॉरी कॉर्ड किसकी, लार्जर सर्कल की, और, और टेंजेंट किसकी, स्मॉलर सर्कल की, इस पे बाइसेक्ट होती है। तो दो ट्रायंगल बनाया था मैंने, ये इसके इक्वल होता है, ये कॉमन साइड होती है 90 डिग्री, तो आर एच एस से दोनों को इक्वल करके कर दिया था, P equal to P B, तो दोनों इक्वल हो गए थे, मतलब कि पॉइंट पी पे यहाँ पे क्या हो रही है, बाइसेक्ट हो रही है, क्या हो रही है, बाइसेक्ट हो रही है। देन इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर 27 पे। क्वेश्चन नंबर 27 पे हमको मॉड निकालना है, तो ये इसकी मॉडल क्लास थी 61 पे, तो ये बन जाएगा एफ वन, ये बन जाएगा एफ जीरो, ये बन जाएगा कितना एफ टू, इनके बीच का गैप कितना है 20 का, तो इसमें जो क्लास हाइट है वो 20 बन जाएगी। अब इसके बाद ये फॉर्मूला लगा करके आप जो है इसका मॉडल वैल्यू निकाल लिया था आपने, सिक्सटी टू एट्टी इसकी मॉडल क्लास बन गई है। इसका आंसर कितना आया था sixty five point six two five. बोलिए क्लियर है इतना? चलिए आगे चलते हैं। हम्म, यहाँ तक थोड़ी सी टेक्निकल फॉल्ट के कारण हमारे आंसर्स डिस्प्ले नहीं हो पाए थे। अब आगे चलते हैं, देखिए find the ratio of which P four M divide the line segment A two three B six minus three, hence find M. देखो भाई सब सबसे पहले कह रहा है कि इस क्या रेशियो फाइंड करो, किस रेशियो में ये जो पॉइंट है इसको ब्रेक करेगा। तो बताइए क्या रेशियो आया है, तो क्या लेंगे फोर लेकर के, एक्स इक्वल टू फोर लेकर के आप रेशियो निकाल लेंगे। तो बताइए आपके पास यदि रेशियो आ गया है तो इसका करेक्ट आंसर आ रहा है, देखिए फोर लेकर के बाय सेक्शन फॉर्मूला लगा दीजिए, ओके, सेक्शन फार्मूला लगा देंगे आप, फोर लेकर के रेशियो के रेशियो वन मान लो या मेरा M one M two M मान लीजिए। तो के की वैल्यू पहले इन लोगों ने के निकाला है, तो के की वैल्यू कितनी आ चुकी, के रेशियो वन यानी कि वन, के रेशियो वन यानी कि वन, मतलब क्या रेशियो होगा, वन रेशियो वन होगा। क्या रहेगा question, one ratio one, one ratio one मतलब एक, एक भाग इधर और एक भाग इधर, मतलब सीधी सी बात है मिड पॉइंट। सीधी सी बात क्या है, मिड पॉइंट, क्योंकि जितना भाग इधर उतना भाग इधर हो तो क्या होता है, मिड पॉइंट। अब आपको एम की वैल्यू निकालनी, क्या निकालनी है, एम की। तो एम बहुत ही सिंपल है, this plus this upon two, क्यों, क्योंकि वाई कोऑर्डिनेट है, तो एम कितना होगा, y one plus y two upon two, तो वाई वन कितना है अपने पास में थ्री और वाई टू कितना है माइनस थ्री अपॉन में कितना टू, ये कैंसिल हो गया, तो बोले आंसर कितना आएगा जीरो। तो एम की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। बोलिए तो चेक कर लीजिए, रेशियो आपका वन रेशियो वन आएगा और वैल्यू कितनी आएगी, एम इक्वल टू जीरो। बोलिए क्लियर है कि नहीं है, यदि क्लियर है कि नहीं है बताइए। चलिए यदि क्लियर नहीं है तो इसको जल्दी से देख लीजिए एक बार, कोई प्रॉब्लम आ रही है तो पूछ लीजिए। देखिए आप यदि इसको कहते हैं, जैसा कि मैंने आपको थ्योरेटिकल क्लासेस में पढ़ाया कि इसको आप इस रेशियो को m1 और अपॉन में m2 कर लें तो भी कोई दिक्कत नहीं। दिखे तो m1 अपॉन m2 में x coordinate क्या बैठा हुआ आपका, x coordinate formula मैंने क्या बताया था, m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2, ठीक है ना, ये फॉर्मूला मैंने बताया था। तो देखिए थोड़ा सा मैं इसको यहाँ पर साफ सुथरा कर दूँ तो मैं इस क्वेश्चन को कर सकता हूँ। चलिए तो यहाँ पर अब मैं वैल्यू पुट कर रहा हूँ। देखिए तो यहाँ पर x coordinate कितना है, फोर है, x coordinate कितना है, फोर है। अब m1 ये जाएगा इसके साथ x2 के साथ, तो m1 one into x two कितना हो गया, six m one plus six m one हो गया। m2 कितना है, m2 यहाँ पे है, m2 किसके साथ जाएगा, टू के साथ, तो कितना हो गया टू एम टू अपॉन हो गया, बोलिए m one plus m two, cross multiply कर दो कितना हो जाएगा, four m one plus four m two equal to six m one plus two m two, होगा कि नहीं होगा। चलिए अब से फोर एम वन को इधर ले आइए, तो सिक्स एम वन में से फोर एम वन गए तो बोलिए इधर कितना बच गया, टू एम वन, कितना बच गया, टू एम वन, और फोर एम टू में से इधर टू एम टू को माइनस कर दीजिए इसको ला करके, तो बोलिए कितना बच गया, टू एम टू। बोलिए यस और नो, टू से टू क्या हो गया, कैंसिल, मतलब इधर बचा एम टू, इधर बचा गया क्या, एम वन। अब एम वन के नीचे एम टू के लिए आइए तो M one upon M two, इधर कितना बचा भाई, वन बचा, वन को मैं क्या लिख सकता हूँ, वन रेशियो वन। तो चाहे आप किसी भी तरीके से कर लो, आपको रेशियो कितना आएगा, वन रेशियो वन, और वन रेशियो वन मतलब क्या, मिड पॉइंट है, क्या है, मिड पॉइंट। जितना उधर इतना इधर, मतलब जब दोनों रेशियो इक्वल होते हैं तो क्या होता है, मिड पॉइंट। तो इस तरीके से मिड पॉइंट प्रॉपर्टी का यूज करके आप क्या निकाल लेंगे, एम, बोलिए निकाल लेंगे, तो एम की वैल्यू आ चुकी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Find the coordinate of the point P which divide this and this in the ratio two ratio three. भाई ये तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन था, इसमें तो कुछ फाइंड ही नहीं कर, सीधे रेशियो रूल लगा करके आपको पॉइंट फाइंड करने थे, तो सीधे सीधे फॉर्मूला लगा दीजिए आप अपने पास वही वाला टू रेशियो थ्री वाला, तो सॉल्व कर लीजिए, आंसर आया है जीरो कॉमा वन, बिल्कुल सही है ना, बिल्कुल सही है, वेरी गुड बच्चों, तो करेक्ट आंसर इसका जीरो कॉमा वन। चलिए अगला क्वेश्चन, तो इसमें दे दीजिए अपने आपको थ्री मार्क्स, अगर ये बिल्कुल सही है तो अपने आपको फुल मार्क्स दीजिए थ्री आउट ऑफ थ्री। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन क्या कह रहा है देखते हैं। Circumference of a circle A is one thirty two centimetre is equal to the sum of the circumference of the two circle B and C. If the radius of the circle is fourteen centimetre, find the radius of the circle C. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन देखिए, two pi r equal to two pi r one plus two pi R two, okay, यहां से two pi two pi two pi common ले क्या हो जाएगा, कैंसिल। भाई साहब बोलिए क्लियर है ना। अब circumference of a circle is one thirty two, कितना है? 132 तो सबसे पहले आपको यहाँ से रेडियस निकालनी पड़ेगी। क्या निकालनी पड़ेगी? रेडियस आपको निकालनी पड़ेगी। तो 2 पाई आर, बड़ी वाली रेडियस कितनी है अपने पास में? कितनी दी गई थी? सरकमफेरेंस दी गई कितनी? 132 तो बच्चों देखो कैसे करेंगे यहाँ पे। तो 132 के नीचे आ जाएगा 2 पाई, मतलब 2 इंटू बाईस और ऊपर कितना चला गया? सात। आपको पता है 22 से कितने बार जाएगा? छह बार, क्योंकि 22 गुणे छः होता है 132 और दो से गया कितने बार? तीन, तो तीन गुणे सात कितना हो गया? इक्कीस। मतलब टोटल रेडियस कितनी है? इक्कीस। अब इक्कीस ये जो पेरीमीटर है इसका भंडारा दो पार्ट में हुआ है। देखिए एक हो two pi R one, two pi R two, two pi two pi तो अपन कैंसिल कर ही चुके हैं। आर वन कितना दिया है आपको? सर्कल बी की रेडियस आपको दी गई है कितनी? चौदह। तो यहाँ पे है चौदह और आपको पता करना है are to कितना है। तो यहाँ तो सीधी ही रहा भाई, चौदह में क्या जोड़ोगे कि इक्कीस हो जाएगा? सात। तो करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा? सेवन होगा इसका आंसर। करेक्ट आंसर इसका कितना? सेवन। तो R C equal to seven centimetre. बोलिए क्लियर है ना? तो करना कुछ नहीं है, two pi R equal to two pi R B plus two pi R C का कंसेप्ट लगा दीजिए और सॉल्व कर दीजिए। एनी प्रॉब्लम? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन तो मैंने बेट लगा रखी है कि ये क्वेश्चन एग्जाम में बिल्कुल आने वाला है और आएगा भी। If sine A plus B equal to one and sine A minus B equal to one by two, A A B की वैल्यू जीरो से लेकर नाइन्टी डिग्री के बीच में है। यस, सो आपको बताना है कि ए प्लस बी जीरो से बड़ा है और नाइन्टी के इक्वल है। यस, ये यहाँ पे इक्वल है, सॉरी। और आपको बताना है कि ए is greater than B, तो ए और बी की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। बताइए ए की वैल्यू कितनी आई है? ए की वैल्यू सिक्सटी और बी की वैल्यू थर्टी। तो बिल्कुल ट्रिग्नोमेट्री के कंसेप्ट का यूज करते हुए कुछ इस तरीके से ए की वैल्यू सिक्सटी कह रहे हैं और बी की वैल्यू थर्टी, बिल्कुल सही बात है भाई, ए की वैल्यू सिक्सटी और बी की वैल्यू थर्टी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन ये आपके सामने दिया गया है। In the given triangle find x in terms of ABC. आपको x find करना है इन टर्म्स ऑफ एबीसी। भाई साहब x कहाँ है? ये है, ये देखिए ये आपके पास में x है और आपको एबीसी के टर्म्स में फाइंड करना है। आइए देखते हैं, देखिए क्या लगेगा। देखिए ये एंगल 64 है, ये एंगल 64 है, ये भी कितना है? 64 है। और ये देखिए ये दोनों में कॉमन एंगल है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? क्योंकि बड़ा वाला ट्रायंगल आएगा उसमें भी ये कॉमन है और, और ये ये एंगल बड़े वाले में भी कॉमन है, छोटे वाले में भी कॉमन है। बोलिए हाँ है ना? अब रे भाई अगर आप एक बड़ा ट्रायंगल ले लें तो बड़े ट्रायंगल में भी ये के एंगल आएगा कि नहीं आएगा? और अगर आप ये छोटा वाला ट्रायंगल ले लें तो उसमें भी तो के एंगल आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। अब ये देखिए बड़े ट्रायंगल का ये ए है और छोटे ट्रायंगल का ये क्या है? एक्स है। बड़े ट्रायंगल का देखिए ये वाली पार्ट क्या बन जाएगा? बी प्लस सी। क्या बन जाएगा? बी प्लस सी। छोटे ट्रायंगल का क्या बनेगा? सी बनेगा। ओके, अब ये देखिए ये बड़े ट्रायंगल का एंगल कितना है? सिक्सटी फोर और छोटे ट्रायंगल का एंगल कितना है? सिक्सटी फोर। तो आपको पता है भाई दो एंगल अगर इक्वल होते हैं तो तीसरा एंगल मजबूरी का नाम, चलो इक्वल हो गया, हाँ या ना? तो मतलब तीसरा भी इक्वल होएगा, होएगा कि नहीं होगा? तो ए ए प्रॉपर्टी से दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे? सिमिलर। क्या हो जाएंगे? सिमिलर। चलिए तो अपन को बस वैल्यू निकालनी है तो रेशियो रूल लगा दीजिए, this upon this equal to this upon this equal to this upon this. चलिए देखिए ध्यान से, तो ए है, ये बी है, ये सी है और इनका लापता है तो कोई दिक्कत नहीं है, जिनको लापता रहना उनको लापता रहने दीजिए। तो हमको एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, तो देखिए हम क्या लगा सकते हैं, A upon X, A upon एक्स। अरे भाई इसका ये वाला साइड, इसकी ये वाली साइड, ए के सामने एक्स है, A upon X equal to B plus C upon कितना हो जाएगा C, B plus C upon, but हमको एक्स चाहिए तो मैं पलट देता हूँ पूरी की पूरी योजना को, तो X upon A equal to B plus, sorry C upon B plus C. चलिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिए, ए कहाँ जाएगा ऊपर, तो ये हो गया कितना C A upon B plus C, मतलब आंसर आ जाएगा A C upon B plus C, क्योंकि सी ए को क्या लिख सकता हूँ ए सी, ना भी लिखो तो ठीक है। आंसर आ गया कितना सी ए या A C upon B plus C, और आंसर ए बी सी के ही टर्म्स में आएगा क्योंकि क्वेश्चन ने कहा था कि ए बी सी के टर्म्स में उत्तर दीजिए, तो आंसर है इसका कितना ए बी, देखिए देखिए देखिए, यस बिल्कुल सही है, A C upon B plus C. तो देखो बच्चों ये क्वेश्चन बहुत सरल था, मगर मैंने कहा था ना ट्रायंगल देखते ही बच्चों की सांस फूल जाती है, तो ट्रायंगल देखा और क्वेश्चन छोड़ा, बच्चों ने सोचा हे भगवान क्या क्या दिया है यार, एक्स दिया है, ए दिया है, बी दिया है, क्या होगा, है ना, और क्वेश्चन को छोड़ दिया। तो भाई ट्रायंगल क्या होता है, ट्रायंगल का हौवा बहुत ज़्यादा बन गया है, अब क्यों ना बने, इसके क्वेश्चन डिफिकल्ट भी होते थे, तो उन डिफिकल्ट क्वेश्चन की आड़ में छोटे छोटे सीधे साधे क्वेश्चन भी बच्चों को डरा जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 32, पता है आपको कितने मार्क्स का होता है इसका एक क्वेश्चन? 4 मार्क्स का, 5 का है, चलो तो फिर एक नंबर और मिलेंगे।
पाँच।
देखते हैं भाई 5 नंबर का क्वेश्चन है, द डेटा ऑन हाइट्स, इतना 50 गर्ल्स का स्कूल में दिया हुआ है, 140 से कम वाली 4 लड़कियां, 145 से कम वाली 11 हैं, और क्या कह रहा है find the median height of the group. देखो भाई साहब तो ऑलरेडी आपको लेस देन दिया हुआ है, ऑलरेडी आपको लेस देन दिया हुआ है, तो भाई मीडियन निकालना तो बहुत आसान है। बस यहां पर आपको सिंपल फ्रिक्वेंसी, ये सी एफ है, ये क्या है आपको सी एफ, अब आपको निकालनी है सिंपल फ्रिक्वेंसी, एफ निकालनी है, तो बोलो कितना होगा 4, यहाँ पे कितना आएगा 6, ओहो 7 आएगा, 7 4 11, यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पे कितना आएगा 18, आठ, ना ना 18 कैसे आएगा भाई, 18 ही आएगा, बिल्कुल सही बात है, 11 में 18 जोड़ेंगे 29 आ जाएगा, 29 में क्या जोड़ोगे 40 आ जाएगा, 11, कितना जोड़ेंगे 11 आ जाएगा, यहां पर कितना आ जाएगा बोलिए 6 आ जाएगा, और यहां पर कितना आ जाएगा 4, बिल्कुल सही।
अठारह। छः।
तो ये बन गई आपकी लीनियर फ्रिक्वेंसी, क्या बन गई आपकी लीनियर फ्रिक्वेंसी। अब मीडियन का फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा है, देखिए यहां पर सबसे पहले आपको देखना है एन बाई टू, क्या निकालना है एन बाई टू, तो पचास बटे दो यानी कितना आ गया 25। अब 25 वाला डेटा किसमें बैठेगा, इसमें बैठेगा, बोलिए हाँ है ना। तो इसका जो ग्रुप बनेगा वो कितना बनेगा 145 से लेके 150, बोलिए यस और नो। तो बस अब इसके बाद आप फॉर्मूला लगा दीजिए, क्या होता है मीडियन का फॉर्मूला क्या होता है L plus N by two है ना, minus C upon small F into कितना एच। बस ये वाला फॉर्मूला लगा दीजिए। ये देखिए ये सारा का सारा ग्रुप आपने बना दिया, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकाल दी, और यहाँ पर देखिए 25 वाले में ये ग्रुप बन गया। ओके, आपने इसका सॉल्व किया, बोलिए कितना आंसर आया है 148.88, बिल्कुल सही आंसर है। इसको इस तरीके से सॉल्व करना है, एक बार जी भर के इसको पूरे को देख लीजिए आंसर। ओके, करेक्ट आंसर कितना है 148.88। ओके, तो आराम से करिए इस क्वेश्चन को। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन भी किस चीज़ का है, मॉडल वेट का है। ओहो, ये तो मॉड निकालना है, बहुत ही सरल काम है। तो मॉड निकालने के लिए देखेंगे सबसे ज़्यादा मॉड किस साइज का है, ये देखिए 26 का है, तो ये बन जाएगा F1, पीछे वाला F0, आगे वाला F2। बस इसके बाद फॉर्मूला लगा दीजिए बड़े आराम से आप ये देखिए फॉर्मूला लिखा हुआ है। ओके यार मुझे ये समझ में नहीं आता इसमें मॉडल क्लास में क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी सी आई क्यों निकाल रखी है, सी आई की तो कोई जरूरत नहीं है।
सी एफ
ओके, सी आई की तो कोई ज़रूरत ही नहीं है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी की। 200 से लेके 201, 201 से लेके 202, 202 से लेके 203। अच्छा कंटिन्यूअस क्लास भी है, क्यों निकाल रखी भाई? आहा अच्छा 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 अच्छा, मैं कंफ्यूज हो गया बेटा। देखो इसमें आधा ग्रुप यहाँ दे दिया, आधा ग्रुप यहाँ दे दिया।
हाँ।
इन बेचारों को paper की कमी हो गई, गरीब हो गए paper बांटते बांटते, है ना। तो यस देखिए 200 से ले, तो इन लोगों ने टेबल आधी यहाँ शिफ्ट कर दी, बच्चे बेचारे कंफ्यूज गए, बोले क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कहाँ से आ गई।
टू ज़ीरो वन आ रहा है।
चलो बाकी बिल्कुल सीख है और वही फॉर्मूला है, ठीक है ना।
Two zero one point seven.
चलिए तो इसको सॉल्व करें 201.7। क्या बात है भाई साहब, बिल्कुल सही आंसर आया, आपको 5 में से 5 बिल्कुल पूरे पूरे दिए जाएँगे, ठीक है ना। यस चेक कर लीजिए। यस तो ये बेसिक लेवल का paper है, इसी तरीके का आने की पूरी पूरी उम्मीद है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री का। हाँ, from a top of the hill angle of the depression of the two consecutive kilometre stones of east to be at 30 and 45 degree, find the height of the hill. तो दो स्टोन है, ओके, कंसेक्यूटिव किलोमीटर मतलब दोनों के बीच में एक का गैप है। अब बच्चे भड़बड़ा गए होंगे, देखो यहाँ पे, यहाँ पे कंसेक्यूटिव किलोमीटर है, पागल हो गए होंगे, हे भगवान डिस्टेंस तो दी नहीं है, क्या किया जाए। अरे कंसेक्यूटिव मतलब लगातार किलोमीटर, मतलब पहले स्टोन और दूसरे स्टोन के बीच में कितने का गैप है, वन का। कितने का गैप है, वन का। तो ये साइड आप एक्स ले लेंगे और टोटल कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस वन। क्या हो जाएगी, एक्स प्लस वन, ठीक है ना। अब इसके बाद दो ट्रायंगल बनाना है, एक थर्टी वाला एक फोर्टी फाइव वाला। तो चलिए किस तरीके से सॉल्व करते हैं, ये देखिए भाई साहब, ये थर्टी फोर्टी फाइव पास में होता है हमेशा एंगल और थर्टी वाला दूर होता है, ठीक है ना। तो यस, तो ये देखिए 45 पहले ऊपर से झांक रहा था तो 45 वाला एंगल बड़ा बनेगा, इसका ये पास में बन जाएगा, और 30 वाला एंगल छोटा बनेगा तो दूर में बन जाएगा। ये देखिए दोनों स्टोन के बीच की दूरी कितनी है, वन, तो छोटे वाले कितना मान लिया एक्स। अब देखिए सबसे पहला 45 वाला है तो लगा दी theorem, tan 45 equal to perpendicular upon base, h upon x equal to h equal to कितना आ गया, एक्स आ गया। दूसरा वाला देखिए 30 डिग्री वाले परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर कितना है एच और upon x plus one equal to one by root three. बोलिए यस और नो। ओके, अब x की वैल्यू किसके इक्वल है, h के इक्वल है, तो यहाँ s है वहाँ क्या रख दिया h, सॉल्व कर लिया अपन ने, कितना आ गया देखिए यहाँ पे h इक्वल टू आ गया one upon under root three minus one. Rationalisation करेंगे, रूट थ्री प्लस वन का ऊपर, रूट थ्री माइनस वन का नीचे, कितना आ जाएगा देखो ऊपर बचेगा रूट थ्री प्लस वन और नीचे a plus b a minus b यानी a square minus b square, मतलब थ्री माइनस वन बोले तो कितना टू, तो वैल्यू पुट कर दो one point seven three two plus one upon two, तो एक प्ले एक ऐड हो गया तो कितना हो गया two point seven three two upon कितना टू, डिवाइड कर दीजिए टू वन या टू करके आ जाएगा one point three six six kilometre. आई बात समझ में ना। तो बच्चे मेनली इसी चीज में कंफ्यूज हो गए थे कि सर ये एक किलोमीटर क्या बोल रहा है, तो बेटा एक किलोमीटर दो कंसेक्यूटिव पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस है, तो ये वन है और ये एक्स है। और एक चीज याद रखिएगा, क्योंकि आपने ये सारा किलोमीटर में लिया था, जो आपका आंसर आएगा वो भी किसमें होगा, किलोमीटर में ही होगा। किसमें होगा, किलोमीटर। बोलो क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए इसका क्वेश्चन और वाला, और वाला बच्चों ने मेरे ख्याल से दौड़ लगा के कर लिया होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन एनसीईआरटी में भी दिया गया है। The angle of depression of the two ships from an aeroplane flying at Height of 75 7500 metre 30 degree and 45 degree. तो दो प्लेन है, एक एंगल 45 डिग्री है, दूसरा कितना है? 30 डिग्री है। मतलब जो पास वाला एंगल 45 बनेगा, दूर वाला कितना बनेगा? 30, क्योंकि पास वाला एंगल हमेशा बड़ा होता है। जब आप कुतुब मीनार के पास होते हो तो आपको मुंडी ऊपर उठानी पड़ती ज़्यादा, जब दूर रहते हो तो कम मुंडी उठानी पड़ती। बोलो आया ना? तो पास वाला एंगल हमेशा ज़्यादा रखा करो, दूर वाला हमेशा क्या रखा करो? कम रखा करो, है ना? बोलो यस और नो। तो इसमें गलती नहीं कर देना कि पहले थर्टी दिया तो पहले थर्टी बना दिया, बाद में फोर्टी फाइव बनाया। पहले क्या बनेगा? फोर्टी फाइव, और बाद में क्या बनेगा? थर्टी। चलो बहुत बढ़िया। अब इसके बाद if both ship are in the same line and one ship is exactly behind the other, find the distance between the ship. लो भाई साहब क्या है, पचहत्तर सौ हाइट में एरोप्लेन उड़ रहा है। बोलो यस और नो। अब दो शिप को देख रहा है, एक ये शिप है और एक ये शिप है। बोलिए हाँ या ना। पहले वाले का एंगल बोलिए कितना बनेगा? 45। बोलिए यस और नो, क्योंकि पहले वाले का जो डिप्रेशन बन रहा है ये एंगल 45 है, तो इसका देखिए ये अल्टरनेट इंटीरियर कितना बनेगा? 45। दूसरे वाले का जो डिप्रेशन है कितना है? 30 है, तो ये वाले का कितना बनेगा? 30। ओके, यहाँ पर ये जो हाइट आपको दी गई कितनी दी गई? 7500। कितनी दी गई? 7500। तो इस डिस्टेंस को आप एक्स ले लीजिए, इस डिस्टेंस को आप क्या ले लीजिए? वाई ले लीजिए और सॉल्व कर दीजिए। देखते हैं किस तरीके से सॉल्व किया। ये देखिए डायग्राम बिल्कुल सही है। ओके, आई बात समझ में। देखिए पहले वाले में सॉल्व करके बीसी आ गया, कितना आ गया? बीसी। बीसी कितना आ गया? 7500। कितना आ गया? 7500, क्योंकि 45 में होगा तो ये 7500, ये भी कितना होगा? 7500। बोलिए सनो। अब इसके बाद आपको सीडी निकालना, तो सीडी निकालने के लिए पूरा बड़ा ट्रायंगल लेना पड़ेगा नहीं लेना पड़ेगा? तो tan thirty equal to perpendicular upon base, tan thirty equal to perpendicular कितना है? 7500 अपॉन में कितना हो गया? बीडी अपॉन में कितना हो गया? सॉल्व करके देखिए बीडी कितना आ गया अपने पास? 7500 रूट थ्री। बोलिए यस और नो। अब जो अपने पास में बीडी है बच्चों, बीडी इक्वल टू कितना है? बीसी प्लस सीडी है कि नहीं है? है ना। और बीडी कितना आ चुका है? 7500 रूट थ्री। बोलिए यस। और बीसी कितना आ चुका है? 7500 और प्लस सीडी अपन को फाइंड करना है। बोलिए यस और नो। तो चलिए क्या करेंगे, यहाँ से सीडी कॉमन ले लेंगे, सीडी रोक लेंगे इधर, और इधर आएगा 7500 रूट थ्री माइनस का 7500। तो यहाँ पे 7500 कॉमन ले लेंगे, कितना आ जाएगा? Root three minus one. Solve करके आंसर आया 5490 मीटर। बोलो डन, क्लियर एकदम। चलिए बहुत अच्छे बच्चों, आप लोगों ने बिल्कुल सही किया है, 5490 आया है, बहुत बहुत बधाई आप लोगों को। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन करते हैं, the sum of the square of the two consecutive odd prime integers is 295 the integer. चलो भाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन देखो, the sum of the square of two consecutive odd. तो बेटा पहला नंबर आपने मान लिया x, और x के बाद अगला नंबर क्या होगा? X plus two, क्योंकि ऑड है, लगातार ऑड है, तो x प्लस टू हो जाएगा। और इनके स्क्वायर का सम कितना दिया? 290। तो 290 अब क्या करना भाई, खोल खाल डालो इनको और सॉल्व कर डालो। और सॉल्व करने के बाद आप सीधे आंसर मैच करो। आंसर मैच करिए, एक आया होगा माइनस थर्टीन, तो पॉजिटिव नंबर बोला तो इसको डिस्कार्ड कर दो, आंसर आया है 11। तो एक नंबर अगर 11 होगा तो दूसरा क्या होगा? 13।
क्योंकि आपने नंबर माना है x और x plus two तो अगर एक नंबर आपको 11 मिलेगा तो 11 में दो जोड़ दोगे कितना होगा? 13 so the integers are one eleven and thirteen अगर आपने ये लास्ट की लाइन लिखी है तो आपके 0.5 नहीं कटेंगे, बट अगर आपने लास्ट की लाइन नहीं लिखी है तो आपके 0.5 कट जाएँगे, क्योंकि क्वेश्चन ने कहा था find two consecutive odd number, मतलब आपको दो नंबर यहाँ पे फाइंड करने थे, अकेला नहीं बोला था, दो बोले थे। तो ये लास्ट की लाइन इस क्वेश्चन में यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। चेक कर लीजिए आप लोगों ने लास्ट की लाइन लिखी कि नहीं लिखी है। आंसर होगा 11 एंड 13। ओके, नोट कर लीजिए। चलिए बच्चों अगले देखिए, अगला क्वेश्चन नंबर 35 हो चुका है। 35 देखिए क्या कह रहा है question number 35। In the figure P Q is a chord, P Q भाई कॉर्ड है, ये देखिए पी क्यू कॉर्ड है, लेंथ कितनी है 16 है, तो 8 इधर बढ़ गया, 8 इधर बच गया। Of a circle of radius 10 centimetre, the length the tangent P and Q intersected point T, find the tangent T P. तो मतलब आपको टी और पी की वैल्यू फाइंड करनी है। क्या फाइंड करनी है? टी और पी की वैल्यू फाइंड करनी है। ये बहुत करामाती क्वेश्चन है, इसको आप यदि अगर इसको आप टेक्निक से कर लेंगे तो कर लेंगे, अदरवाइज ये आपको प्रॉब्लम करेगा। अब देखिए क्या है, ये क्वेश्चन जो आपको है इस तरीके से दिया गया है, जबकि यही क्वेश्चन आपको बुक में जो है आड़े तरीके से दिया गया है तो आपको समझ में आ जाता है, ऐसा लेटा हुआ दिया गया है, ठीक है ना, और इसमें आपको इस तरीके से दिया हुआ है तो थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम कर सकता है। चलिए तो मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा सा क्रॉप कर लेता हूँ और फिर इसके बाद इसको घुमा देता हूँ, तो शायद आपको आपकी बुक याद आ जाए। चलिए ठीक है, चलिए देखिए तो मैंने इस क्वेश्चन को रोटेट कर लिया है और आपको क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में, आपको क्वेश्चन में कह रहा है पी से लेके टी तक की टेंजेंट की वैल्यू निकालनी। देख लो एक बार सही से भाई साहब, हाँ टीपी की वैल्यू निकालनी है टेंजेंट की, ठीक है ना। तो क्वेश्चन को अपन ने फोल्ड फोल्ड कर डाला है, टीपी की वैल्यू निकालनी है। बच्चों देखो जरा ध्यान से, ये एंगल कितने डिग्री होता है? 90। कितने डिग्री होता है? 90 डिग्री। तो ये आपके पास 8 है, ये आपके पास 10 है, ठीक ना, ये आपके पास 8 है, ये आपके पास 10 हो गया है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये 8 है, ये 10 है, तो पाइथागोरस थ्योरम से ये कितना आ जाएगा? 6 आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? आ जाएगा ना, ठीक है, बहुत बढ़िया। ये आपके पास में इतना हो जाएगा। अब एक काम करो, ये जो थीटा है, इस थीटा के लिए, ये जो थीटा है, ठीक है ना, देखो इस थीटा के लिए हमें ये चीज चाहिए है, इस थीटा में हमें ये चीज चाहिए, बहुत अच्छे से सोचना पड़ेगा, ध्यान से देखना। इस थीटा के लिए हमें ये चीज चाहिए है, तो ध्यान से देखो, ये थीटा जो लगेगा इसके लिए ये क्या है, पी क्यू पी ओ क्या है, बेस है, पी ओ क्या है, बेस है, क्योंकि बेटा ये 90 डिग्री है ना, तो ओ टी क्या बन गया, ओ टी तो बन गया हाइपोटेनस, क्या बन गया ओ टी, क्योंकि 90, 90 के सामने की साइड क्या बन गई, हाइपोटेनस। ओके, तो ये बन गया बेस, पी ओ क्या बन गया, बेस, और पी टी क्या बन गया, परपेंडिकुलर, क्या बन गया पी टी, परपेंडिकुलर। तो बेटा मैं करूंगा tan theta is equal to perpendicular upon base, perpendicular upon base. तो टेन थीटा कितना है बेटा, पीटी, टेन थीटा कितना है, बोलो है कि नहीं है, इसके सामने परपेंडिकुलर ही तो हुआ। टेन थीटा क्या बन गया, पीटी, और बेस कितना है बोलो बेटा, टेन, बीट हाँ पीओ, पीओ कितना है, टेन है। ओके, लियो आपके लिए इसको लिख दिया पीओ, तो पीटी अपॉन कितना हो गया, ten, PT upon ten, PT upon ten. चलो भाई येलो पेन चेंज कर दिया जाए, तो पीटी अपॉन टेन। एक बार फिर से देखिए, मैं लिख देता हूँ tan theta is equal to perpendicular upon base. Perpendicular देखिए इस थीटा के लिए परपेंडिकुलर क्या बनेगा, पीटी बनेगा कि नहीं बनेगा, और बेस कितना बनेगा? पीओ बोलो यस और नो। तो पी टी अपॉन कितना हो गया? टेन। बोलो क्लियर है कि नहीं है? अब एक काम करो, ये थीटा तो ये थीटा तो थीटा है, थीटा तो थीटा है का मतलब क्या है, चाहे आप बड़ा ट्रायंगल ले लो चाहे छोटा ट्रायंगल ले लो, थीटा की वैल्यू बदलने वाली नहीं है। अब ये छोटे ट्रायंगल पे आ जाओ। अब किस ट्रायंगल पे आ जाओ? छोटे ट्रायंगल पे। अब छोटे ट्रायंगल के लिए tan theta is equal to, अब देखो छोटे ट्रायंगल में ये 90 डिग्री है, तो इसके लिए परपेंडिकुलर कौन सा है? सामने वाला आठ है कि नहीं है? छोटे ट्रायंगल में ये देखो बच्चों मेरे, रेड वाले ट्रायंगल में परपेंडिकुलर ये आठ है कि नहीं है? तो परपेंडिकुलर आठ है और बेस छह है कि नहीं है? तो ये भी तो टेन थीटा है, इसको दे दो नंबर टू, और ये वाला हो गया क्या नंबर वन। तो ये टेन थीटा कितना? पी टी बाई टेन, और ये टेन थीटा कितना है? एट बाई सिक्स। तो P T by ten equal to eight by six. Okay, तो पी टी इक्वल टू कितना हो जाएगा? टेन इंटू एट यानी eight into ten by six.
Ten by six
चलो काटा कुटी शुरू करो, दो से कितने बार कट गया? चार बार। दो से कितने बार कट गया? तीन बार।
तीन बार
आंसर हो गया फोर्टी बाई थ्री, मतलब इस टेंजेंट की जो लंबाई होगी कितनी होगी? फोर्टी बाई थ्री।
थ्री
चलिए आंसर देखते हैं, फोर्टी बाई थ्री।
बिल्कुल सही।
ये देख लो भाई साहब, इतना बड़ा इसने कर रखा है और मेरा आंसर चुटकियों में आ गया फोर्टी बाई थ्री। ये देखिए इन लोगों ने सिमिलर ट्रायंगल तो तरी तूफान मचा रखा है, आपको ये सब कुछ नहीं करना, आंसर कितना आ गया फोर्टी बाई थ्री। बोली क्लियर है ना? चलिए तो ये मेथड है आपको करने का, ये मेथड आप नोट कर लीजिए इसको प्लीज। क्या करना है आपको, सबसे पहले बड़ा वाला ट्रायंगल लेना है, बड़े वाले ट्रायंगल के लिए टेन थीटा देखना है, फिर छोटे वाले ट्रायंगल के लिए टेन थीटा देखना है, दोनों टेन थीटा को क्या कर दो, इक्वल कर दो, इक्वल कर दोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा फोर्टी बाई थ्री। नोट कर लीजिए इसको। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन, तो केस स्टडी आ चुकी है, लास्ट पड़ाव पर पहुंच चुके हैं। Case study section number E करने वाले हैं। देखिए भाई साहब क्या कह रहा है, A B C D is a playground, inside the playground a circular track is present such that A B touches the P, B, C, Q पर, C, D, R पर और D, A, S पर। मतलब ए बी जो है ये देखिए चार पॉइंट पर ये प्लेग्राउंड टच कर रहा है, कहां पर कर रहा है, पी पर कर रहा है, क्यू पर कर रहा है, आर पर टच कर रहा है और एस पर टच कर रहा है। ओके लो सारी साइड दी गई हैं और आपको दिया गया है कि जो डी आर है वो फाइव है, डी से लेके आर तक की डिस्टेंस कितनी है, फाइव है। ओके डी से लेके आर तक की डिस्टेंस फाइव है, ठीक है। और, और आपको क्या फाइंड करना है, डी एस फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है, देन फाइंड डी एस। देखो भाई साहब डी एस कहाँ, पहले डी एस को ढूंढ लो, ये डी है और ये एस है। अरे यार इतना सिंपल, ये डी आर है तो डी एस फाइव ही तो होगा क्योंकि ये टेंजेंट ही तो हुई। तो पहला answer D S equal to कितना आ गया, फाइव आ गया। कितना आ गया डी एस, फाइव आ गया। अच्छा ये टोटल तेईस है तो तेईस में से पांच कट लिए, बोलो कितना बचा इधर पे, कितना बचा, अठारह। कितना हो गया, अठारह, अठारह पाँच तेईस, बोलो यस और नो। अच्छा अब ये अठारह है तो ये भी कितना होगा, अठारह होगा, और ये टोटल उनतीस है तो उनतीस में से अठारह गए, नाइनटीन माइनस अठारह कितना होता है बोलो, ग्यारह।
बिल्कुल ग्यारह।
कितना होता है, ग्यारह, तो ये इलेवन आ जाएगा। बोलो क्लियर है ना?
यस
हाँ तो एक मिनट, सॉरी ये अठारह था तो ये अठारह रहेगा, ये वाला क्या, ये इलेवन रहेगा। अच्छा ये इलेवन है तो ये कितना होगा, इलेवन है, और ये परपेंडिकुलर है, बोलो क्लियर है ना?
ग्यारह।
तो इसकी रेडियस कितनी होगी, इलेवन ही तो होगी। कितनी बनेगी रेडियस इसकी, इलेवन ही बनेगी, तो ये अपने पास में इलेवन हो चुका है। क्लियर है?
ये अपने पास में कितना बन चुका है? 11 बन चुका है। चलिए तो अपने पास क्या क्या फाइंड करना था? चलिए देखिए, सबसे पहले फाइंड करना है डी आर है then find D S find हो चुका है। What is the angle O Q B O Q B चलिए ओ क्यू बी देखते हैं ओ क्यू बी अरे यार, ये तो टेंजेंट है ना तो टेंजेंट पर बनने वाला एंगल कितना होता है? 90 डिग्री होता है, बिल्कुल सही बात है। अगला क्वेश्चन क्या है? Find the length of the A S A S A S कहाँ है भाई ये ए है?
अरे वो अपना
और ये क्या है? एस है। तो 18 है आंसर कर चुके भाई, हम तो पहले ही निकाल चुके बोलिए आंसर कितना होगा? ए एस होगा। अब लास्ट क्या? Find the well length of P B P B कहाँ है पी पी कहाँ है? पी कहाँ है? ये है पी और ये क्या है? बी 11 है। तो आंसर कितना होगा? 11 होगा। तो हमने क्या क्या आंसर निकाले हैं? हमने पहले वाले का आंसर निकाला है डी एस फाइव निकाला है, फिर हमने निकाला 90 डिग्री, फिर हमने निकाला 18 पाँच नब्बे डिग्री अठारह इलेवन, पाँच नब्बे डिग्री अठारह इलेवन, पाँच नब्बे डिग्री अठारह इलेवन, पाँच नब्बे डिग्री अठारह और देखिए और देखिए इलेवन, बिल्कुल सही है। तो हम लोग का आंसर आ चुका है। डन बच्चों, मजा आ गया ना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, अगली केस स्टडी। मुंह में पानी आ गया देख करके कौन। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, केस स्टडी। ओके, तो देखिए यहाँ पर एक आइसक्रीम बनी हुई है, उसको देख करके हम सबके मुंह में पानी यहाँ आ चुका है। कर रहे हैं question case study two. On a Sunday your parents took to you, uh, took you to a fair, मेला गए। You could see the lot of toy displays and you wanted to them buy a Rubik cube and strawberry ice cream for you. तो दो चीजें खरीदनी, एक रूबिक्स का क्यूब है और एक आइसक्रीम है भाई साहब। Find the length of the diagonal of the each cube. Cube six है, तो भाई साहब ये क्यूब की साइड कितनी है? सिक्स है, ये भी सिक्स है और ये भी कितना है? सिक्स है। मैंने आपको फॉर्मूला रटा रखा है ए रूट थ्री, क्या होता है? ए रूट थ्री। तो इसका आंसर आएगा सिक्स रूट थ्री सेंटीमीटर। बोलिए यस और नो। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा? सबसे पहले डायगोनल ऑफ द क्यूब का फॉर्मूला क्या था? ए रूट थ्री। तो पहला इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा सिक्स रूट थ्री। बोलिए क्लियर है कि नहीं क्लियर है? ये देखिए इसका पहला पार्ट आ चुका है। चलिए दूसरा क्वेश्चन है, what is the curved surface area of the hemisphere. इसके ऊपर जो हेमीस्फेयर है, ये देखिए, ये जो स्ट्रॉबेरी का आपके इसके ऊपर ये बना हुआ है हेमीस्फेयर, इसका आपको कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना है। तो इसका कर्व्ड सरफेस एरिया होता है two pi R square, two pi R square.
radius
Okay, radius seven दी गई है, तो बस वैल्यू पुट कर दो भाई, देर किस बात की, टू पाई आर स्क्वायर का फॉर्मूला रख दीजिए, थ्री हंड्रेड एट आ गया। वेरी गुड बच्चों, बहुत सही। इसके बाद देखिए क्या कह रहा है question, find the slant height of the cone if the radius is seven and the height is twenty four. बहुत ही सिंपल है, एल इक्वल टू होता है R square plus H square L square, तो रूट लग जाएगा, L equal to under root R square plus H square. Solve कीजिए, वैल्यू कितनी आई है बेटा, स्लांट हाइट, स्लांट हाइट आपकी आई है ट्वेंटी फाइव। बोलो बिल्कुल सही है, वेरी गुड बच्चों, बिल्कुल सही है, स्लांट हाइट आपकी ट्वेंटी फाइव आ चुकी है। चलिए अगला है, find the total surface area of the cone and hemisphere S ice cream. तो टोटल सरफेस एरिया आपको निकालना है कोन का विद हेमिस्फेरिकल आइसक्रीम। तो देखिए ऊपर तो एक इसके पास ये आएगा और नीचे आपके पास में आ जाएगा पाई आर एल, तो two pi R square plus pi R L. Okay, तो ऊपर कितना आ जाएगा इसका टू पाई आर स्क्वायर, कितना निकाल लिया अपन ने पाँच सौ पचास, और पाई आर एल कितना आ चुका है अपने पास में तीन सौ आठ। तो दोनों को आंसर को जोड़ दीजिए, आंसर आ गया एट फिफ्टी एट। बोलिए क्लियर है ना? तो answer eight fifty eight centimetre square check कर लीजिए, बिल्कुल सही है।
858 सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया ये। डन बच्चों, चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं। ये देखिए भाई सब बच्चे पढ़ रहे हैं लाइब्रेरी में और आप लोग मस्ती कर रहे हो। चलो क्वेश्चन नंबर किस स्टडी थ्री। ओके देखिए क्या कह रहा है, to enhance the reading skill of the grade ten student the school nominates you and you and two of your friend to set up in a class library. There are two consecutive session A and B of grade 10. There are 32 student in A and 36 student in B. What is the minimum number of books you acquire in a class library so that they can distribute equally amongst student section A और section B? भाई देखो इस क्वेश्चन को अच्छे से समझना पड़ेगा। क्या कह रहा है आपके पास में कि आपके पास में एक, there are 32 student in section A and 36 student in section B, मतलब आपके पास में सेक्शन ए में 32 बच्चे हैं और दूसरे सेक्शन में कितने हैं, 36 बच्चे हैं, ठीक है ना। कह रहा what is the minimum number of books you will acquire for the class library, मतलब पूरी, पूरी क्लास लाइब्रेरी के लिए कितनी बुक्स आप मंगा सकते हो जो पूरे बच्चों को मिल जाए कम से कम। ओके, तो क्या निकालना पड़ेगा, दोनों का लीस्ट कॉमन मल्टीपल एलसीएम है ना, दोनों का एलसीएम आपको निकालना पड़ेगा और एलसीएम आएगा जो है ना, तो एलसीएम आने से ऐसा नंबर बुक्स का आएगा जो सब में इक्वल इक्वल बढ़ सकेगा, बढ़ सकेगा। क्योंकि अगर, अगर आप 32 के हिसाब से सोचोगे तो 36 बच्चों को नहीं मिलेगी, अगर 36 बच्चों के हिसाब से सोचोगे तो 32 बच्चों को नहीं मिलेगी। तो आपको दोनों के हिसाब से सोचना पड़ेगा। एवरेज नहीं बेटा, LCM, least common multiple, least common multiple. बोलो क्लियर हुआ? क्लियर हो गया ना? तो उनको बराबर बराबर मिल जाएगी। तो आपको क्या निकालना पड़ेगा, एलसीएम निकालना पड़ेगा। क्या निकालना पड़ेगा, एलसीएम। कंसेप्ट समझ में आया कि नहीं आया? ऐसे तुम समझ लो, एक सेक्शन में दो बच्चे हैं, एक सेक्शन में तीन बच्चे हैं। अब आप कितनी बुक मंगाओगे? अगर दो मंगाओगे तो ये इनको मिल जाएगी, इनको कम पड़ जाएगी।
पाँच मंगा लूँगा
तीन मंगाओगे इनको कम पड़ जाएगी। पांच मंगाओगे, पांच आप मंगाओगे तो एक इसको मिलेगी, एक मिलेगी इसको, इसको एक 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 मिलेगी, ठीक है ना।
तो भी ऐसा मैंने
बट सुनिए, अब पांच इसकी टेबल में नहीं आ रहा है, है ना, लीस्ट बोल रहा है, लीस्ट कम से कम इक्वल। आप टू और थ्री का एलसीएम कितना होता है, छह। कितना होता है, छह होता है। तो छह बुक्स आपने मंगाई। कितनी बुक्स आपने मंगाई है, छह बुक्स आपने मंगा ली है। तो एलसीएम में आप जो है लीस्ट मतलब इक्वल इक्वल बुक्स के लिए तो आपको छह बुक्स आपको मंगानी पड़ेंगी। अब देखिए इसका तो हमको क्या करना पड़ेगा, equally among the student of section A and section B. तो यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए इसका एलसीएम कर लीजिए। ये देखिए आपने इसका एलसीएम कर लिया तो टोटल इतनी बुक्स आ चुकी है 288। We have to find the LCM of 32 and 36, ठीक है ना। तो आपको hence the minimum number of books required to distribute equally among the student in section A and section B, that is equal to 288। बोलो क्लियर हो गया? तो आपको टोटल जो बुक्स मंगानी पड़ेंगी इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए वो 288 मंगानी पड़ेंगी। डन, क्लियर है, बन जाएगा ना। चलिए देखिए, तो बच्चों इसका मीनिंग समझिए। आप यहां पर अभी ये सोच रहे होंगे कि भाई हर बच्चे को बराबर बराबर बुक मिलेगी। इसका मतलब कतई ये नहीं है कि हर बच्चे को बराबर बराबर बुक मिलेगी। इसका मतलब है कम से कम आपको, अगर आप चाहते हैं कि दोनों ग्रुप को बुक्स मिलें, दोनों ग्रुप को बुक्स मिलें, समझ गए ना, दोनों ग्रुप के पास बुक जाएं, तो आपको 288 बुक्स मंगानी पड़ेंगी।
288 बुक्स मंगानी पड़ेंगी। कम से कम कम से कम 288 बुक्स मंगानी पड़ेंगी तो दोनों ग्रुप के पास बुक्स जाएँगी। याद रखिएगा, मैं अभी भी नहीं कह रहा हूँ कि दोनों ग्रुप के पास बराबर बुक्स जाएँगी। क्वेश्चन को पढ़िए ध्यान से, क्या क्वेश्चन कह रहा है। What is the minimum number of books you will acquire you will acquire for the class library so that they can distribute it equally among student of section A or section B, so that they can be distributed equally among student of section A and section B. अब देखो यहाँ पर यहाँ पर आपके पास में कम से कम बुक मंगानी है जिससे कि डिस्ट्रीब्यूटेड इक्वली, किसको? सेक्शन को डिस्ट्रीब्यूट करना है इक्वली, सेक्शन को डिस्ट्रीब्यूट मतलब कि 288 बुक्स आपने इस सेक्शन को दे दी और 288 बुक्स आपने इस सेक्शन को दे दी। सेक्शन को आपने इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करी है, बच्चों को नहीं बोली एक सौ दो सौ अठासी बुक, समझ गए ना? हाँ, बच्चों को तो आपने सेक्शन को दिए हैं। ध्यान से देखिए, आपने 288 बुक दी हैं जिसमें पहले सेक्शन में कितने बच्चे हैं? 32 बच्चे हैं। तो यदि देखा जाए तो पहले सेक्शन में 32 बच्चे हैं, तो यदि हम 288 में डिवाइड करते हैं 32 का, तो हर बच्चे को कितनी बुक मिलेगी? 9, और हर बच्चे के पास इक्वल बुक जाएगी, 9 9 इक्वल बुक जाएगी। परंतु अगर दूसरे सेक्शन में 288 में कितने बच्चे हैं? 36। कितने बच्चे हैं? 36। तो देखिए कितनी जा रही है? 8। मगर यहाँ पर बात सेक्शन को देने की है, हर बच्चे को इक्वल बुक देने की नहीं हो रही है, याद रखिएगा। ओके, तो इसलिए आपने क्या निकाल लिया है? एलसीएम। क्या निकाल लिया है? एलसीएम। क्या एलसीएम का जब क्वेश्चन आता है ना तो इस चीज को बड़ा समझने में प्रॉब्लम होती है कि एलसीएम लगाएँ कि एचसीएफ लगाएँ। अगला क्वेश्चन देखिए, find the HCF of 32 and 36। तो भाई तो ये बहुत ही आसान काम है, इसका आंसर आपने कितना आ गया? 4। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Prove that the product of the number is equal to the product of the HCF and LCM from the past question. बहुत ही सिंपल है, तो प्रूव करना है एलसीएम एचसीएफ का प्रोडक्ट ऑफ द नंबर आ जाएगा। तो ये देखिए 32 36 का मल्टीप्लाई इतना आ गया और 288 और 4 का मल्टीप्लाई इतना आ गया, तो ये प्रूव हो गई। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है इसके बाद, कह रहा है कि is true that is a composite number. भाई साहब 15 कॉमन आ रहा है, तो 15 कॉमन लेने के बाद आपके पास 7 11 13, सात इंटू ग्यारह इंटू तेरह और प्लस में कितना एक बचेगा। तो दो फैक्टर तो सामने ही दिख गए, एक ये और एक ये, और जिसके दो फैक्टर मिल जाए वो नंबर क्या होता है? कंपोजिट नंबर होता है। तो दो फैक्टर आपको यही दिख गए हैं, 15 और 1002। So the given number is the composite number. बोलिए डन। तो इस तरीके से क्वेश्चन paper आपका पूरा हो चुका है। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone.